दोस्तों, आज के indian missile Series के वीडियो में मैं आप लोगों को SAMHO missile के बारे में बताऊंगा। ये भारत के द्वारा डेवलप किया गया ऐसा एंटी टैंक guided missile है जो टैंक के गन से दागा जा सकता है। बेसिकली इस मिसाइल का डेवलपमेंट का काम Armament Research and Development Establishment के द्वारा Arjun टैंकों के लिए किया गया है। ओरिजिनली इन मिसाइलों को Arjun टैंकों के 120 मिलीमीटर rifled gun में फिट होने के लिए या फिर उसके द्वारा फायर करने के लिए प्लान किया गया था, लेकिन बाद में इन मिसाइलों के एक ऐसे वेरिएंट को भी तैयार किया जा रहा है जो 125 मिलीमीटर के स्मूथ बोर कैनन मतलब T-90 टैंकों के गन के द्वारा भी दागा जा सके। दोस्तों, SAMHO missile में dual high explosive anti tank tandem warhead का इस्तेमाल किया गया है और इसमें ऐसा क्षमता है कि ये दुश्मन के explosive reactive armour को भी भेद सके। दूसरी तरफ modern armour vehicle और टैंकों को भी भेदने का इसमें क्षमता है, जबकि रिपोर्टों में यह भी बताया जाता है कि ये anti armour guided missile है जो कि टैंक के अलावा low flying attack हेलीकॉप्टरों को भी निशाना बना सकता है। SAMHO missile के डेवलपमेंट का काम साल 2014 में शुरू किया गया था और इसे cannon launch missile development programme के अंतर्गत डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के lab Armament Research and Development Establishment के द्वारा शुरू किया गया, जबकि इसके साथ high energy material research laboratory, instrument research and development establishment जैसे संस्था भी बाद में जुड़ा। दोस्तों, इस तरीके के मिसाइल Indian Army के लिए डेवलप किए गए Arjun जैसे टैंकों की क्षमता काफी गुना बढ़ाएगा और साथ ही साथ Indian Army में इस्तेमाल किए जाने वाले T-90 टैंकों के द्वारा भी जब इन मिसाइलों को इस्तेमाल किया जाएगा तब भी T-90 के मारक क्षमता को ये मिसाइल काफी आगे बढ़ाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक मिसाइलों के पहला परीक्षण सितंबर 2020 में हुआ था, जबकि यह भी बताया जाता है कि अक्टूबर में इसके और एक टेस्ट भी Arjun टैंकों के द्वारा किया गया था। दोस्तों, फिलहाल अगर मिसाइल के स्टेटस को देखा जाए तो ये अंडर डेवलपमेंट है और इसका टेस्ट 120 मिलीमीटर वर्जन वाले मतलब Arjun टैंकों से दागे जाने वाले मिसाइलों के रूप में ही किया गया है, जबकि 125 मिलीमीटर के मिसाइलों के ऊपर भी काम किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि ये जो मिसाइल है इसके ऑपरेशनल रेंज 1.5 किलोमीटर से 5 किलोमीटर मतलब 1500 मीटर से लेके 5000 मीटर तक है। इसमें सेमी एक्टिव लेजर होमिंग सिस्टमों का इस्तेमाल किया गया है, जिस वजह से इसकी एक्यूरेसी काफी बेहतरीन है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।